वाटसब वीबल क्या हालस अभी के तो यार आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ about installation of custom kernel in Redmi Note 8 Pro तो यहाँ पर गैस आपको मैं इसकी पूरी installation बताऊंगा कि कैसे आप इसको अपने फोन के अंदर install कर सकते हो So, let's begin तो यहाँ पर गैस मेरे पास आपने Redmi Note 8 Pro है और अभी यह चल रहा है भाई यहाँ पर Corvus OS version 7.0 पर आप गैस इसको किसी भी custom ROM के उपर बहुत ही असानी से इंस्टॉल कर सकते हो So, सबसे पहले गैस आपको यहाँ पर वीडियो की description में जाना है और वहाँ से custom kernel की zip file को download कर लेना है मैं गैस इसको Audrey download कर चुका हूँ Download करने के बाद गैस आपको अपने phone को recovery mode के अंदर reboot कर लेना है बट कुछ custom ROMs के अंदर गैस यहाँ आपको developer options के अंदर देखने को मिलता है तो आप इसको वहाँ से भी enable कर सकते हो इसके बाद गैस यहाँ पर जब आप power menu यानि कि जब आप power button hold करोगे तो आपको गैस यहाँ पर एक नया option देखने को मिल जाएगा advanced आपको इस पर click करना और यहां से recovery को choose कर लेना है देन आपका phone direct recovery के अंदर reboot हो जाएगा चाहे आपके phone के अंदर preloader हो ना हो या फिर कुछ और भी installed हो आपका गैस अब सीधा phone recovery mode के अंदर आ जाएगा आपको इस जिप को अपने phone के अंदर flash कर देना है उसके बाद गैसी custom kernel आपके phone के अंदर install हो जाएगा देन गैस आपको simply यहाँ पर reboot में जाना है और system को चूज कर लेना है आपके phone के इंस्टाल हो चुका होगा एक बार में आपको अपने phone को on करके भी दिखा देता हूँ यह बेसिकली गाइस डेमान स्लायर करनल है इसका लिंक आपको description box में देखने को मल जाएगा तो आप भी इसको download करके install कर सकते हो और इसकी भाई बहुत जल्दी comparison video आने वाली चानल पे तो उसके लिए चानल को subscribe कर लो ताकि आप वह वाली वीडियो को भी देख पाओ तो यहां पर गाईस जो मेरा phone है वह बूट हो चुका है तो यहां पर गाईस अगर मैं आपको settings में जाकर दिखा हूँ तो मेरा जो करनल है वो चेंज हो चुका आप यहां पर गाई